मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने से पहले इस बात की चर्चा तेज हो गई है कि इस बार बिहार को रेल मंत्रालय दिया जा सकता है। अब जनता दल यूनाइटेड इस बार इस भूमिका में है कि वो जो मंत्रालय मांगेगा मोदी जी को देना पड़ेगा। हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने कुछ मंत्रालयों को तय कर दिया है कि वो किसी भी अलायंस पार्टी को नहीं दिया जा सकता है। कुछ कोर मंत्रालय ऐसे हैं और उसके बाद सबसे प्रमुख मंत्रालय आता है रेलवे। वो रेलवे मंत्रालय जो लोगों से सीधा तौर पे जुड़ा होता है और हर पार्टी की कोशिश होती है कि रेलवे मंत्रालय उनके अंदर आ जाए। अब जब हम रेल मंत्रालय का इतना चर्चा कर रहे थे तो हमको लगा कि क्यों ना हम ये आंकड़ा निकाले कि अब तक बिहार को कितनी बार रेल मंत्रालय में जगह दिया गया है। जब हमने आंकड़ा निकाला और ये देखा तो आंकड़ा जब हम आपके सामने रखेंगे तो आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। अब तक आठ बार बिहार को रेल मंत्रालय मिला है। मतलब ये कि बिहार के सांसदों का रेल मंत्रालय में दबदबा कितना ज्यादा रहा है, ये जानना है तो बस आप ये समझ लीजिए कि अब तक आठ बार जो है, आठ बार सरकार में रेल मंत्रालय बिहार के सांसदों को दिया गया है। हम ये आंकड़ा आपको बताएंगे एक एक करके कि किस किस व्यक्ति को मंत्रालय दिया गया और कुछ प्रमुख नामों की चर्चा करेंगे कि उनके समय में रेलवे का क्या-क्या विकास हुआ। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। आइए अब हम आपको बताते हैं सबसे पहले तो कि किन आठ लोगों को रेल मंत्रालय दिया गया था। सबसे पहला नाम है बाबू जगजीवन राम। बाबू जगजीवन राम को उन्नीस सौ बासठ में रेल मंत्रालय सौंपा गया था। उसके बाद राम सुभग सिंह, इनको जो है उन्नीस सौ उनहत्तर में रेल मंत्रालय सौंपा गया था। तीसरा नाम है ललित नारायण मिश्रा, इनको उन्नीस सौ तिहत्तर में रेल मंत्रालय सौंपा गया था। उसके बाद नाम है केदार पांडे, इनको उन्नीस सौ बिरासी में रेल मंत्रालय सौंपा गया था। उसके बाद जॉर्ज फर्नांडिस है, इनको उन्नीस सौ नवासी में रेल मंत्रालय सौंपा गया। छठा नाम जो है वो है रामविलास पासवान का। रामविलास पासवान भी लंबे अरसे तक रहे थे रेल मंत्री और उसके बाद नीतीश कुमार बने थे और फिर बने थे लालू प्रसाद यादव। दो हज़ार चार का जो कैबिनेट गठन हुआ था उसमें लालू प्रसाद यादव को मंत्रालय दिया गया था, रेल मंत्रालय। अब आप सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि लोग रेल मंत्रालय का डिमांड क्यों करते हैं। दरअसल रेलवे मंत्रालय जो होता है बहुत बड़ा मंत्रालय होता है और सबसे जरूरी चीज कि इंडिपेंडेंट होता है। इंडिपेंडेंट इसलिए होता है क्योंकि रेलवे का बजट जो है अलग तैयार किया जाता है, बहुत ही कल्याणकारी मंत्रालय इसको माना जाता है, लोगों से सीधा तौर पे जुड़ा होता है और इस कारण से हर लोग, हर सरकार की, हर पार्टी की ये कोशिश होती है कि उसको रेल मंत्रालय मिल जाए।
उसके पीछे का कारण क्या है? तो कारण यह है कि हर साल Railway में लाखों नौकरियों की वैकेंसी आती है और उसके अलावे जितने भी तमाम तरह के कार्य होते हैं Railway में, उस कार्य के लिए भी लाखों लोगों को रोजगार दिया जाता है हर साल। मतलब ये कि जिस पार्टी को रेलवे मंत्रालय मिलता है वो ये दबदबा दिखा सकती है, लोगों के बीच जाकर के ये साबित कर सकती है कि हमने सबसे ज्यादा रोजगार देने का काम किया है। Railway जो है एक ऐसा मंत्रालय है जो हर साल सबसे अधिक रोजगार देने का काम करता है। अब आप समझ लीजिए कि किस पार्ट, कौन से नेता थे बिहार के प्रमुख जिनको रेल मंत्रालय मिला और उन्होंने अपने समय में क्या सबसे खास काम किया। हम बात करेंगे रामविलास पासवान से। रामविलास पासवान को उन्नीस सौ छियानवे में रेलवे मंत्रालय दिया गया था और जब वो रेलवे मंत्री बने थे तब उन्होंने जो काम किया था उस काम में शामिल है हाजीपुर का जोनल ऑफिस। आईआरसीटीसी का हाजीपुर का जो जोनल ऑफिस है वो रामविलास पासवान की देन है। उसके बाद 136 रेलवे इंक्वायरी जिसमें रेलवे के डब्बों के कोचों के बारे में जानकारी मिलती थी। उसके बाद पटना से दिल्ली के लिए राजधानी एक्सप्रेस चलाने का काम भी रामविलास पासवान ने किया था। उसके बाद दीघा सोनपुर ब्रिज और खगड़िया मुंगेर ब्रिज भी रामविलास पासवान की देन थी। जब रामविलास पासवान रेल मंत्रालय में थे और जब उनका बजट पेश हुआ था तब उनके बजट को बिहार बजट के नाम से जाना गया था, या फिर यूं कहें कि विरोधी लोग जो है उस बजट को बिहार बजट का नाम दिए थे। बिहार बजट का नाम क्यों दिए थे? क्योंकि उनके कार्यकाल में ज्यादा महत्व बिहार को दिया गया था। जितने भी टेंडर थे उसमें से ज्यादातर टेंडरों को बिहार में लाने का प्रयास किया गया था। उसके बाद नीतीश कुमार उन्नीस सौ अंठानवे और 2001 दो बार रेलवे मंत्री बनते हैं और रेल मंत्री बनने के बाद उनके जो उपलब्धि थे वो क्या-क्या थे, तो हरनौत में कोच फैक्ट्री की स्थापना उन्होंने किया और उसके बाद रेल नीर का स्थापना किया। वही रेल नीर जो आज आप जाते हैं Railway में तो सस्ता और शुद्ध पानी जो है सस्ते दरों पे खरीदते हैं, वो रेल नीर शुरू करने का काम जो है नीतीश कुमार ने किया था। अब आप समझ लीजिए कि 5 अगस्त 1999 को एक रेल हादसा होता है जिसमें 290 लोगों की मृत्यु हो जाती है और उस समय रेल मंत्रालय नीतीश कुमार के हाथ में था। नीतीश कुमार जो है नैतिक जिम्मेदारी लेते हैं इस दुर्घटना का और उसके बाद इस्तीफा दे देते हैं। फिर 2001 में वो उनके पास रेल मंत्रालय जाता है। उसके बाद 2004 का समय आता है, लालू प्रसाद यादव को रेल मंत्री बनाया जाता है। लेकिन इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट है, इसमें कहानी है एक। लालू प्रसाद यादव से पहले रामविलास पासवान का नाम जो है रेल मंत्रालय के लिए सबसे आगे चल रहा था। रामविलास पासवान को सोनिया गांधी बुलाती हैं सरकार गठन से पहले, मनमोहन सिंह के नाम की पुष्टि हो जाने के बाद, और उनको एक फॉर्म दिया जाता है जिसमें उनसे प्रेफरेंस पूछा जाता है कि वो कौन सा मंत्रालय लेना चाहते हैं, और फिर रामविलास पासवान जो है रेलवे मंत्रालय पर टिक करते हैं। उनको स्पष्ट रूप से बता दिया जाता है कि आप रेलवे के मंत्री होंगे, लेकिन अगले दिन जब शपथ ग्रहण होता है तब उनका पोर्टफोलियो जो है अचानक से बदल दिया जाता है। बाद में उनको बताया जाता है कि लालू प्रसाद यादव जो हैं वो रक्षा मंत्रालय या फिर गृह मंत्रालय के लिए अड़ गए थे और इसलिए उनको मनाने के लिए रेलवे मंत्रालय दे दिया गया। रामविलास पासवान के हाथ से रेलवे मंत्रालय चला जाता है, उनको दूसरे विभाग का मंत्री बना दिया जाता है और फिर लालू यादव रेल मंत्री बनते हैं। लालू यादव के कार्यकाल को विशेष रूप से जाना जाता है। लालू यादव एकमात्र रेलवे मंत्री ऐसा रहे थे जिन्होंने रेलवे को फायदा दिया था। नब्बे हजार करोड़ का फायदा लालू प्रसाद यादव के समय में रेलवे को हुआ था। उसके अलावे लालू प्रसाद यादव ने सस्ते दरों पर चलने वाली ट्रेन गरीब रथ एक्सप्रेस को चलाया था। उसके बाद लंबी दूरी के चलने वाले ट्रेनों का इंजन बदला था, उसका स्पीड बढ़ाया था। उसके बाद एक्सप्रेस ट्रेनों को सुपरफास्ट ट्रेनों में बदलने का काम किया था। और लालू प्रसाद यादव एक बार आईआईएम अहमदाबाद में भाषण दे रहे थे और लोगों को संबोधित कर रहे थे, छात्रों को संबोधित कर रहे थे। उन छात्रों को उन्होंने बताया था कि रेलवे गाय, रेलवे जो है एक जर्सी गाय की तरह है, उससे जितना लाभ लिया जा सकता है उससे उतना लाभ किसी और मंत्रालय से नहीं लिया जा सकता है। और शायद यही कारण था कि लालू प्रसाद यादव जो हैं नब्बे हजार करोड़ का फायदा रेलवे से दे करके जाते हैं। बाकी आप समझ लीजिए, इन आंकड़ों को देख लीजिए और इससे इस बात को समझ लीजिए कि आखिर क्यों बिहार के नेता लोग रेलवे मंत्रालय को अपने खेमे में लाने के प्रयास में लगे हुए हैं, क्यों हर पार्टी का ये प्रयास है कि रेल मंत्रालय उनको मिले। जनता दल यूनाइटेड की भी डिमांड है कि रेलवे मंत्रालय उनको मिले और चिराग पासवान का भी नाम सामने आ रहा है कि रेलवे मंत्रालय उनको भी दिया जा सकता है। अब किसको मिलेगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन आप समझ लीजिए कि जिसको भी मिलेगा उसके पार्टी की बम बम होगी। बाकी इस खबर को लेकर आप क्या सोच रहे हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।